मध्यप्रदेश के उजयन में स्थित महाकाल के मंदर में शिवलिंग की पूजा अबारों के पानी से होगी कोईट ने या देश शिवलिंग के सनरक्षन को ध्यान में रख कर दिये हैं कोईट ने मंदर प्रसाशन को उन 800 जावों पर अमल करने की हरी जण्डी दी है दरसल उजयन की याचिका करता सारी का गुरुद्वारा दायर की गई याचिका के बाद सुप्रीम कोट ने जियोलॉजिकल सरवे ऑफ इंडिया और आर्कियोलॉजिकल सरवे ऑफ इंडिया की देहरदून, भुपाल और इनदोर की टीमे कें गठित कर, महाकाल शिवलिंग के सनरक्षन की जाच के लिए टीमे बेची थी. जिसकी रेपोर्ट आने के बाद ये फैसला लिया गया. इस रेपोर्ट में ये भी कहा गया है कि महाकाल मंदिर में शिवलिंग को पंचामलित स्तान भसमार्ती में होने वाली कंडव की भस में शिवलिंग पर जहने वाले जल, हार और फूल के अलावा मंदिर के गर्ब ग्रह में दर्शन करने पहुचने वाले श्रधालों के शरीर की गर्मी से भी खत्रा है चलिए बताते हैं आपको उन नियमों के बारे में, पहला नियम ये है कि श्रधालू 500 मिलीलीटर से ज्यादा जल नहीं चढ़ाएंगी, चढ़ाया जाने वाला जल सिर्फ आरू का होगा भसमार्ती के दोरान शिवलिंग को सूखे सूती कपडों से पूरी तरह ढखा जाएगा, अभी तस सिर्फ 15 दिन के लिए शिवलिंग को आधा ढखा जाता था और बेल पत्रव फूल पत्ती शिवलिंग के उपरी भाग में चढ़ेंगे ताकि शिवलिंग के पत्खर को प्राकृतिक सांस लेने में कोई दिक्कत ना हो नेक्स्ट नाइन न्यूज भोजपूरिया के रिपोर्ट